दोस्तों, किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है, कभी जीवन में हार नहीं मानो मेरे दोस्त, क्या पता आपकी अगली शुरुआत में ही आपको जीवन की सबसे बड़ी सफलता मिल जाए। जय हिंद दोस्तों, अगर आप SSC railway state PCS all government exam के लिए तैयारी करते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत लाभदायक होगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं बंगाल के गवर्नर के बारे में। दोस्तों, इससे पहले हम पढ़े थे बंगाल के गवर्नर के गवर्नर के बारे में सिर्फ। अगर वो वीडियो आप नहीं देखे हैं तो जाकर उस वीडियो को पहले देख ले। चलिए दोस्तों, अभी हम पढ़ेंगे बंगाल के गवर्नर जनरल के बारे में, जो बंगाल में प्रथम गवर्नर जनरल के रूप में आते हैं वारेन हेस्टिंग, जो कि 1774 से लेकर 1785 तक रहते हैं। गवर्नर जनरल जो कि दोस्तों 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा गवर्नर से गवर्नर जनरल बन गया, जो कि अंतिम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग को माना जाता है बंगाल के। और बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग है, जो कि चौहत्तर सत्रह सौ चौहत्तर से लेकर पचासी ईस्वी तक, जो कि कुल ग्यारह वर्ष तक गवर्नर जनरल रहे वारेन हेस्टिंग। दोस्तों, वारेन हेस्टिंग सुप्रीम कोर्ट की स्थापना करते हैं। सुप्रीम कोर्ट में दोस्तों न्यायिक सेवा की शुरुआत यहीं से होती है, सुप्रीम कोर्ट से। दोस्तों, यहाँ पर अंग्रेजों ने सुप्रीम कोर्ट की स्थापना किया, जो कि 1700 रेगुलेटिंग एक्ट के तहत कलकत्ता में। सुप्रीम कोर्ट दोस्तों बन गई है तो उसमें चलाने के लिए मुख्य न्यायाधीश चाहिए, तो मुख्य न्यायाधीश इलीजा इम्पे को बनाया जाता है। दोस्तों, आगे है वारेन हेस्टिंग और शुजाउद्दौला मिलकर एक संधि करते हैं, बनारस की संधि, जो कि 1773 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट है दोस्तों एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, जो कि विलियम जोन्स स्थापना करते हैं सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। नेक्स्ट है दोस्तों वारेन हेस्टिंग पर एक न्यायिक हत्या का आरोप लगता है, और न्यायिक हत्या का आरोप लगता है तो संसद वहाँ के जो रहते हैं सभी दोषों से मुक्त कर देते हैं। न्यायिक न्यायिक हत्या क्यों आरोप लगता है, इसको हम दोस्तों अगले वीडियो में पढ़ेंगे। और और भारत में न्यायिक सेवा का जन्मदाता वारेन हेस्टिंग को ही कहा जाता है। दोस्तों, लॉर्ड वारेन हेस्टिंग के समय में द्वितीय मैसूर युद्ध होता है, जो कि 1780 से लेकर चौरासी तक चलता है, जो कि मंगलौर की संधि से समाप्त होता है।
इससे पहले दोस्तों पढ़े थे बनारस की संधि, जो कि वारेन हेस्टिंग्स और शुजाउद्दौला के बीच चला था, जो कि 1773 में हुआ था बनारस की संधि। इसमें दोस्तों बनारस की संधि के बाद अंग्रेज़ों का हुकूमत चलने लगता है, अंग्रेज़ों का शासन चलने लगता है अवध पर। जो अवध के नवाब रहते हैं शुजाउद्दौला, वही अवध जो कि अयोध्या में है। दोस्तों अगला आते हैं गवर्नर जनरल, जो कि लॉर्ड कॉर्नवालिस, जो कि इनका टाइमलाइन 1780 से लेकर सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी तक रहते हैं। और इनके समय में दोस्तों तृतीय मैसूर युद्ध जो कि सत्रह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था, जो कि श्री श्रीरंगपट्टनम की संधि से समाप्त हुआ था। दोस्तों तीन युद्ध हुआ हो गया। और दोस्तों मैं चाहता हूँ कि ये जितने जो युद्ध हुए हैं इस सब का वीडियो मैं बनाकर दूँ। दोस्तों अगला है संस्कृत संस्कृत विद्यालय, जो कि सत्रह सौ बानवे ईस्वी में खुला था, जो कि बनारस में। इसकी स्थापना जोनाथन डंकन ने किया था। नेक्स्ट है दोस्तों दास व्यापार पर रोक लगा था लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय, जो कि सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। अगला है दोस्तों प्रांतीय न्यायालय, जो कि वारेन हेस्टिंग्स के समय, जो कि कलकत्ता, ढाका, पटना और मुर्शिदाबाद में खोला गया था। अगला है दोस्तों अस्थायी बंदोबस्त, जो कि सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लागू हुआ था बिहार और बंगाल में। नेक्स्ट है दोस्तों सिविल सेवा का जन्मदाता वारेन हेस्टिंग्स को कहा जाता है, जो कि सत्रह सौ तिहत्तर तिरसठ ईस्वी में प्रथम भारतीय आईसीएस इंडियन सिविल सर्विस, जो कि सत्येंद्र नाथ टैगोर की असम से थे, इन्होंने सबसे पहले क्वालिफाई किया था। और अभी दोस्तों आईएएस इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, उसका नाम चेंज कर कर रख दिया गया है। और ये जो कि कब नाम चेंज होता है इसके बारे में भी पढ़ेंगे आने वाले वीडियो में। नेक्स्ट है दोस्तों सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस भी आईसीएस की परीक्षा पास करते हैं और इन्होंने त्याग पत्र दे दिया। नेक्स्ट है दोस्तों पुलिस सेवा का जन्मदाता लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा जाता है। अगले गवर्नर जनरल, दोस्तों गवर्नर नहीं जनरल, जो कि सर जॉन शोर थे, जो कि सत्रह सौ तिरानवे से लेकर सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में तक इन्होंने गवर्नर जनरल के रूप में रहा। और सर जॉन शोर के समय में चार्टर एक्ट जो कि सत्रह सौ तिहत्तर में पारित हुआ था, सॉरी, चार्टर एक्ट सबसे पहले 1773 में एक चार्टर एक्ट पारित हुआ था और ये द्वितीय चार्टर एक्ट जो कि सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में पारित होता है और इसी चार्टर एक्ट के तहत अहस्तक्षेप की नीति लाई जाती है और अहस्तक्षेप की मैसूर के प्रति, और जो मैसूर था उसमें दोस्तों जमींदार को भूमि का वास्तविक स्वामी माने मानने जाने लगा। दोस्तों बनारस में एक महाविद्यालय खुलता है जो कि संस्कृत महाविद्यालय, जो कि प्रथम संस्कृत महाविद्यालय बनारस में ही खुलता है। दोस्तों आज हमने बात किया कि बंगाल में गवर्नर जनरल के बारे में, और भी गवर्नर जनरल है लॉर्ड वेलेजली के बारे में इसके अगले वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, अगर आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। चलिए दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.